हालो फ्रेंट्स आइम सुजी आज फ्रेंट्स मैं आप लोग के लिए एक स्पेशल स्वीट ले आए हूँ यह है साउथ इंडियन ट्रेडिशनल स्वीट है और स्वीट्स है ना फ्रेंट्स अलग-अलग स्टेट्स का अलग-अलग प्रोसीजर होता है और कुछ-कुछ ऐसे स्वीट्स है और प्रोसीजर सेम है टेस्ट भी सेम होता है और नाम अलग-अलग होता है आज मैं आप लोग के लिए एक ऐसे एटम ले आई हूँ यह है शुब काम के लिए हम लोग यूज करते हैं एंड सेकेंड हम लोग पूजा में न ये भोग लगाने के लिए भी ये वाला स्वीट हम यूज करते हैं चलिए प्रोसेस बहुत इजी है और बनाने का ये जो टाइम भी ज्यादा नहीं लगेगा मैं दिखाती हूँ कैसे बनाना है सबसे पहले एक कप उड़ दाल तुक अप राइस लेके वाश करके भीगो के रखना है चार गंटे के लिए और एक कप चना दाल लेंगे इसको भी अच्ची तरह से वाश करके एक गंटे के लिए भीगा के रखेंगे अभी एक गंटे के बाद हम कुकर लगाएंगे और ये दाल में है ना फ्रेंट्स चार ग्लास वाटर डालना पड़ेगा और एक दम अच्ची तरह से कुक होना है कम से कम पांच विजिल्स तो आने देना है और ये है न पानी है आगे यूज करना है इसलिए ज्यादा पानी डालना पड़ेगा देखे कितना soft हो चुका है इतना soft होना है अभी इसको पानी को drain करेंगे अभी strainer में डालेंगे इसको ठंडा करना है पानी मत फेक येगा एंड ठंडा होने के बाद इसको एकदम fine paste बनाना है mix में देखे अभी हो चुका है इसको side में रखेंगे नेक्स्ट हम बनाएंगे जागरी सिरफ मेन जागरी जो है वन कप लिया है वन कप चना दाल को वन कप जागरी पौडर ले रही हूं आप जागरी भी यूज़ कर सकते हैं इसमें वन फोट कप वाटर लेके पतला करना है और चासनी नहीं बनाने तोड़ा से इलेची पौडर डालके हलका एक मिनिट के लिए इसको बॉइल करके side में रखेंगे नेक्स हम पैन लेके वन टेबल स्पून घी डालेंगे उसमें ड्राइ फ्रूट्स फ्राइ करना है में वन टेबल स्पून कैश्यो नट्स लिया है इसको अच्छी तरह से फ्राइ करेंगे next one tablespoon किश्मिश डालके उसको भी अच्छी तरह से फुलना चाहिए तब तक इसको fry करेंगे एक दम इसको जलाना नहीं अच्छी तरह से fry होने के बाद इसको side में रखेंगे next process में जाएंगे अभी चना दाल का material में जागरी syrup एड़ करेंगे gas को in a medium flame रखे इसको अच्छी तरह से mix करते रहना है और continuously इसको हिलाते रहना होगा and high flame बिल्कुल मत रखेगा क्योंकि ये नीचे लगने की chances होता है एक बार जलने के बाद है फिर इसका spot bigger जाएगा और इसलिए carefully इसको पकाना है देखे अभी गाड़ा होने आया है और थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे इसमें मैं 4 टेबल स्पून कच्चा नारेल पौडर डाल रही हो और ड्राइफ रूट्स है न जो अल्रेड़ी हम इसको बून के रखा है और इसको भी इसमें डाल के एक मिनिट के लिए इसको पका के गैस बंद करके साइड में रखेंगे नेक्स अभी इसमें 1 टेबल स्पून घी डाल के अच्ची तरह से मिक्स करके साइड में रखेंगे अबहें मैटीरियल टंडा हो चुका है बौल्स बनाएंगे ये वाला मेटिरियल से आप लोग पुरन पोली महरास्टेंस जो बनाते हैं वो भी बना सकते हैं और सौथ में भी इसको अलग-अलग वेरेटीस का बनाते हैं और देखे इतना सारा बॉल्स हो चुका है इसको साइड में रखेंगे नेक्स दाल और रैस को बिगा के रखेंगे उसको भी पीसेंगे और देखे एकड़म फाइन पेस्ट बनाना है और इसको एक बॉल में लेंगे ज़्यादा पतला नहीं करना है मैं दिखाती हूँ कंसिस्टेंसे किस तरीके से होना है ये बैटर को एना फर्मेंट नहीं करना है ये फ्रेश यूज करना होता है इसमें हलका सा पिंच सॉल्ट डाल दिजेगा नेक्स इसमें एड करेंगे खाने की सोड़ा जो है बिल्कुल थोड़ा डालना है और अगर आप नहीं चाहे तो इसको स्किप कर सकते है नेक्स अभी कड़ाई रखेंगे ऑईल गरम करना है और उसके बाद हम बाल्स को इस बैटर में डिप करेंगे और आप हाथ से भी कर सकते हैं अगर चम्मच से ऐसी इस तरीके से लेंगे ना बिल्कुल साइज अच्छी तरह से होता है और ये तेल ज्यादा गरम नहीं मीडि जाल रही हूं और मीडियम फ्लेम में रखेगा क्योंकि अंदर से इसको हमें पकाना है एकदम हाई फ्लेम में रखेंगे ना उपर से एकदम रड़ी हो जाएगा फिर वो पकेगा ने ये वाला स्वीट है ना फ्रेंस हम स्पेशली सावन मैने में बनाते हैं लक्षमी माता क तो नीचे से फट जाएगा इसमें आलरेड़ी एक तो फटा है इसलिए थोड़ सा तेल में वो स्प्रेड हुआ है जो अंदर का मेटिरियल और ये ना तेल आप लोग रियूस भी कर सकते हैं वो खराब नहीं होगा देखें आल्मोस्ट हो चुका है अब दोनों सैड को निकालेंगे प्लेट में नेक्स्ट अभी स्पेशल प्रोसेस में जाएंगे ये जो दाल का पानी है न में बगल में रखी हूँ इसको हम बनाएंगे चैना दाल का रसम ये बहुत टेस्टी होता है फ्रेंट आप यूँ ही पी सकते हैं इसमें मैं थोड़ा से इमली डाल यूँ और इसमें हम पड़ी याड करेंगे आप लोग जितना चाहिए तना पानी याड कर सकते हैं और देखें मैं कम से कम दो ग्लास वाटर हमें याड कर रही हुँ तो All Resp экран तेस्ट बहुत बढ़ीया होता है और डेशन के लिए अच्चा होता है क्योंकि चैन owners दाल नहीं है इसमें और इसमें एड करेंगे दो होल रेड मिच रेड मिच पाउडर बिल्कुल मत डालेगा उसका फिर टेस्ट चेंज हो जाएगा सॉल्ट टेस्ट एकॉर्डिंग डाल सकते हैं मैं वन टेबल स्पून डाल रही हूं और कड़ी पता कड़ी पता ज्यादा डालने स अच्छा लगता है और इतना सा में गूड डाल रहे हूं गूड नहीं तो आप शुगर यूज़ कर सकते हैं और वन टमाट बिग सा इस टमाटर में पीसेस करके डाली हूं अभी लीड लगाके इसको अच्छी तरह से हम पकाएंगे एकदम सौफ्ट होने तक पकाना है अच्छी तरह से आ जाएगा यह वाला रसम है इना फ्रेंट्स डिनर में राइस के साथ खाएंगे तो बहुत अच्छा रहता है गर्मा गर्म काना चाहिए अगर आप राइस के साथ नहीं काना चाहते तो आप वैसे भी इसको पी सकते हैं बहुत टेस्टी होता है यह नेक् करेंगे होल रेड मीच और यह सारे जो इंग्रीडियन्स होता है यह प्लेवर बहुत अच्छा होता है और चनादाल वन टेबल स्पून और सारसो और जीरा हाफ टेबल स्पून इसको अच्छी तरह से फ्राइग करेंगे नेक्स्ट अभी प्याज एड़ करेंगे एकदम बिल्कुल छोटी प्याज बारी काटके डालेंगे और उसके साथ कड़ी पता भी एड़ करेंगे इसको अच्छी तरह से फ्राई करना है जब आप लोग फ्राई करते टाइम में फ्रेंड्स एक्चुले आप लोग को फील प्रेंट में दंधाएगा जब बुन बूंते टाईमीं इतना बढ़ा सा फ्लेवर आता है अभी नेक्स्ट इसमें हम एड़ करेंगे गार्लिक गार्लिक बहुत थोड़ी से एक तरह छाज याज याड़ना है थोड़ा सा मिरस्ट करके डाली हुँ बाद में इसको जिसमें करेंगे रसम में नेक्स अभी फाइनल है हम इसमें आड करना है रसम में रसम पाउडर रसम पाउडर है फ्रेंट्स हर एक ब्रैंड का अच्छा नहीं होता है और घर का बने जो बहुत टेस्टी होता है मैं फ्यूचर वीडियोस में दिखाऊंगी एक बॉयल आने दिजिए औ और यह गर्मा गरम रसम इतना बढ़िया होता है और एक बैट यह स्वीट लिजिएगा एंड रसम साथ साथ में रसम पीते जाईए और इतना मज़या आता है जब आप कहेंगे वहां क्या बात है और इतना अच्छा लगता है फ्रेंट्स आप लोग इसको जिरूर ट्राइ किजिएगा एंड अब तक जो सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग जेरूर किजिएगा कॉमेंट्स किजिए एंड यह वीडियो पसंद आये तो जेरूर लाइक करना ओके थैंक यू